स्री सचिदन असद्गुरु साइनात माराच कीजे अध्याए 36 इस अध्याए में आसरे जनक कथाएं दी गई हैं पहला है गोवा के तो सच्चन, दूसरा स्रीमत्ती औरंगा बात कर इस अध्याय में गोवा के दो महानुभाओं और स्रीमती औरंगा बातकर की अद्भुत कथाओं का वर्णन है गोवा के दो महानुभाओं एक समय गोवा से दो महानुभाओं स्री साई बाबा के दर्शनार्थ स्रीरडी आये उन्होंने आकर उन्हें नमस्कार किया यदिपी वे दोनों एक साथ ही आये थे, फिर भी बाबा ने केवल एक ही व्यक्ती से 15 रूपे दक्षिना मांगी, जो उन्हें आदर सहीद दे दी गई. दूसरा व्यक्ती भी उन्हें सहर्स 35 रूपे दक्षिना देने लगा, तो उन्होंने उसकी दक्षिना लेना अस्विका कर दिया लोगों को बड़ा अशरे हुआ उस समय शामा भी वहीं उपस दे थे उन्होंने कहा कि देवा ये क्या ये तो दोनों एक ही साथ आए हैं इन में से एक की दक्षिना तो आप स्विकार करते हैं और दूसरा व्यक्ति जो अपनी इच्छा से भेट दे रहा है उसे कर दिया कि शामा तुम नादान हूं मैं किसी से कभी कुछ नहीं लेता यहां तो मस्जिद माई ही अपना रिन मांगती है और इसलिए देने वाला अपना रिन चुकता कर मुक्त हो जाता है क्या मेरे कोई घर संपत्ति या बालवच्चे हैं जिनके लिए मुझे चिनता हो सदा स्वतंत रहूं रिन सत्रुता तथा हत्या इन सब का प्रायश्रित हवसे करना पड़ता है और इनसे किसी प्रकार भी छुटकारा संभव नहीं है अपने जीवन के पुर्वार्द में ये महासर निर्धन थे इन्होंने इश्वर से प्रतिग्या की कि यदि मुझे नौ होते होते 30, 60, 100, 200 और अंत में 700 रुपे तक का मासिक वेतन हो गया परन्तु सम्रिधी पाकर ये अपना वचन भूल गये और उसे पूरा ना कर सके अब अपने सुप कर्मों के प्रभाव से ही इन्हें यहां तक पहुचने का सौभा के प्राप्त हुआ है अता मैंने इनसे के पंद्रह रुपे ही नक्षिना मांगी जो इनके पहले माह की पगार थी अब हम दूसरी कथा देखते हैं समुद्र के किनारे खुमते खुमते मैं एक भव्य महल के पास पहुचा और उसके दालान में विश्राम करने लगा उस महल के ब्राह्मन स्वामी ने मेरा यथा चित स खुजन के उपरांत उसने मुझे अलमारी के समीब एक स्वच्छ स्थान सयन के लिए बतला दिया और मैं वही सो गया जब मैं प्रगार निद्रा में था तो उस व्यक्ति ने पत्थर खिसका कर तीवार में सेंद डाली और उसके द्वारा भीतर घुसकर उसने मेरी जेब का निद्रा से उठने पर मैंने देखा कि मेरे तीस हजार रुपे चुडा लिये गये हैं मैं बड़ी बिपत्ती में पढ़ गया और दुखित होकर रोता हुआ बैट गया केवल नोटी चुडा लिये थे इसलिए मैंने सोचा कि यह कार्य उस ब्राहमन के अतिरिक्त और किसी का नहीं है मुझे खाना पीना कुछ भी अच्छा ना लगा और मैं एक पक्वाड़े तक तालान में ही बैठे बैठे चोरी का दुख मनाता रहा इस प्रकार पंद्रा दिन वेतीत होने पर रास्ते से जाने वाले एक फकीर ने मुझे दुख से बिलगते देखकर मेरे रोने का खारन पूछा तब मैंने सब हाल उससे कह सुनाया उसने मुझसे कहा कि यदि तुम मेरे आदे सनुसार आच्रन करोगे तो तुम्हारा चुराया धन वापस मिल जाएगा मैं एक फकीर का पता तुम्हें बताए देता हूँ तुम उसकी सरन में जा और उसकी कृपा से तुम् तुम्हें अपना धन वापस नहीं मिलता उस समय तक तुम अपना प्रिय भोजन त्याग दो मैंने उस फकीर का कहना मान लिया और मेरा चुराया धन मिल गया तब मैं समुद्र टट पर आया जहां एक चहाच खड़ा था जो यात्रियों से ठसाठस भर चुका था भागे वस वहां एक उदार प्रकृति वाले चपरासी की सहायता से मुझे खस्थान मिल गया इस प्रकार मैं दूसरे किनारे पर पहुचा और वहां से मैं रेलकाडी में बैठ कर मजजित माई आ पहुचा कथा समाप्त होते ही बाबा ने सामा से इन अतितियों को अपने साथ ले जाने तता भोजन का प्रबंद करने को कहा तब सामा उन्हें अपने घर ले गया और उन्हें भोजन कराया भोजन करते समय सामा ने उनसे कहा कि बाबा की कहानी बड़ी ही रहसे पूर्ण है क्योंकि ना तो वे कभे समुद्र की ओर ही गये हैं और ना उनके पास 30,000 रुप्य ही थ उन्होंने ना कहीं भी यात्रा की ना उनकी कोई रकम ही चुराई गई और ना वापस है फिर शामा ने उन लोगों से पूछा कि आप लोगों को कुछ समझ में आया कि इसका अर्थ क्या था दोनों अतीतियों के गिगिया बंद गई और उनकी आखों से आसुओं की धारा ब नहानी है और वा मेरे उपर बीच चुकी है यह महान आश्रे है कि उन्हें यह सब कैसे क्यात हो गया भूजन के उपरांद हम उसका पूर्ण विवरन आपको सुनाएंगे भूजन के परशात पान खातेवे उन्होंने अपनी कथा सुनाना प्रारंब कर दिया उनमें से एक कहने लगा कि घाट में एक पहाड़ी अस्थान पर हमारा निवास अस्थान है मैं अपने जीवन निर्वाह के लिए नौकरी धूर्णने कोवा आया था तब मैंने भगवा अंदता त्रे को वचन दिया था कि यदि मुझे नौकरी मिल गई तो मैं तुम्हें एक माह की पगार भेच चुणाओंगा उनकी कृपा से मुझे 15 रुपे मासिक की नौकरी मिल गई और जैसा की बाबा ने कहा उसी प्रकार मेरी उन्नती हुई मैं अपना वचन बिलकुल बाबा ने उसकी स्मृती दिलाई और मुझे 15 रुपे वसूल कर लिये आप लोग इसे दक्षिना ना समझे यह तो एक पुराने रिन्न का भुकतान है दिर काल से भूली हुई प्रतिग्या आज पूर्ण हुई है सिक्षा यतार्थ में बाबा ने कभी किसी से पैसा नहीं म सदे बचाते रहते थे भक्त महाल सापती इसके उधारन स्वरूप है वे बहुत निर्दन थे और बड़ी कटनाई से ही अपना जीवन बिताते थे बाबा उन्हें कभी पैसे मांगने नहीं देते थे और नहीं वे अपने पास की दक्षिना में से उन्हें कुछ देते थे ए अब दूसरा अतिथी अपनी कहानी सुनाने लगा मेरे पास एक ब्राहमन रुसुया था जो गत 35 वर्सों से इमांदारी से मेरे पास काम करता आया था एक दिन उसका मन पलट गया और उसने मेरे रुपे चोरी कर लिये मेरी अलमारी दिवाल से लगी थी और जिस समय हम लोग गहरी नीद में थे उसने पीछे से पत्थर हटा कर मेरे 30,000 रुपियों के नोट चुरा लिये मैं नहीं चानता की बाबा को या ठीक ठीक धनरासी कैसे ग्यात हो गई मैं दिन रात रोया करता था और दुखी रहा करता था एक दिन जब मैं इसी प्रकार निराश और उदास होकर बारामदे में बैठा था उसी समय रास्ते से जाने वाले एक फकीर ने मेरी स्थिती जानकर उससे इसका कारण पूछा मैंने उसे सब हाल कह सुनाया तब उसने बताया कि कोपर गाउन तालुके में सिर्डी नमक ग्राम में स्री साइन बाबा नाम के एक ओलिया रहते हैं उन्हें वचन दो तथा अपना रूचिकर भोजे पदार्थ त्याक मन में कहो कि जब तक मैं तुम्हारा दर्शन ना कर ल तब तक मुझे तुम्हारे दर्शन नहीं होते तथा मेरी चुराई गए धनराशी नहीं मिलती तब तक मैं अन्न ग्रहन ना करूंगा इस प्रकार जब पंद्रह दिन बीद गये तब अबराहमन स्वयम ही आया और सब धनराशी लोटा कर छमाया चनाव पूर्वक कहने लग कि मेरी मती भरस्ट हो गई थी जो मुझे ऐसा अपराद हुआ मैं आपके पैर पढ़ता हूं मुझे छमा करें इस प्रकार सब ठीक ठाक हो गया जिस फकीर से मेरी भेट हुई थी तथा जिसने मुझे सहायता पहुचाई थी वह फकीर मेरे देखने में कभी नहीं आया मेरे म स्री साही बाबा के दर्शन की जिनके लिए फकीर ने मुझे कहा था बड़ी तीवर उत्खंठा हुई मैंने सोचा कि जो फकीर मेरे घर पर आया था वह बाबा की अतिरिक्त अन्य कोई नहीं हो सकता जिन्होंने मुझे क्रिपा कर दर्शन दिये और मेरी इस प्रकार सहायता कि उन्हें 35 रुपे का लालच कैसे हो सकता है इसके विपरित वे अहेतु क्रिपा करके आध्यात्विक उन्नति के पत पर ले जाते हैं जब जोरी हो गई रासी मुझे पुना प्राप्त हो गई तब मेरे हर्ष का पारावार ना रहा मेरी बुद्धी भ्रमित हो गई और मैं अपना वचन भूल गया कुलाबा में एक रातरी को मैंने साई बाबा को सोपन में देखा तब ही मुझे अपने सेड़ी यात्रा के वचन के स्मृती हो आई मैं गोबा पहुचा और वहां से एक स्टीमर द्वारा बंबई पहुच कर सेड़ी जाना चाता था परन्तु जब म परीची चपरासी के कहने पर मुझे स्टीमर में बैठने की अनुमती मिल गई और मैं इस प्रकार बंबई पहुचा फिर रेल गाड़ी में बैठकर यहां पहुच गया बाबा के सर्वभ्यापी और सर्वग्य होने में मुझे कोई संका नहीं है देखो तो हम कौन है और कहा हमारा घर हमारा भागे कितना अच्छा है कि बाबा हमारी चुराई गई धनरासी वापस दिला कर हमें यहां खीच कर लाएं आप स्रडी वासी हम लोगों की अपेक्चा सहस्त्र कुना स्ट्रेस्ट और भागे साली हैं जो बाबा के साथ हसते खेलते मधूर भासन करते और हमारे लिए दत्त हैं उन्होंने ही हम से प्रतिग्या कराई तथा जहाज में स्थान दिलाया और हमें यहां लाकर अपनी सरव्याबक्ता और सरवग्यता का अनुभव कराया अगली कथा स्रीमत्ति औरंगा बातकर की है सोलापुर के सखाराम औरंगा बातकर की पतनि 27 स्वर दिना हुई तब वे सर्वता निराश होकर अंतिम प्रयत्न करने के विचार से अपने स्वतेले पुत्र स्री विश्वनात को साथ ले स्रीडियाई और वहां बाबा की सेवा करते वे दो मास रुकी जब भी में मज़े जाती तो बाबा को भक्तकनों से घीरे वे पाती उनकी इच्छा बाबा से एकांत में भेट कर संतान प्राप्ती के लिए प्रार्थना करने की थी परंतु कोई योगी आउसर उनके हाथ ना लग सका अंत में उन्होंने शामा से कहा की जब बाबा एकांत में हो तो मेरी लिए प्रार्थना कर देना शामा ने कहा की बाबा को तो ख समय तुम आंगन में नारियल और अगरबत्ती लेकर बैठना और जब मैं संकेत करूं तो खड़ी हो जाना। एक दिन भोजन के उपरान जब शामा बाबा के गिले हाथ तौलिये से पोच रहे थे तब भी बाबा ने उनकी गाल पर चिकोटी काट ली। तब सामा क्रोधित होकर कहने लगे देवा या क्या आपके लिए उचित हैं कि आप इस प्रकार मेरे काल पर चिकोटी काटें। कभी नहीं किया। फिर अब तुम मेरे सफर्स को क्यों बुरा मानते हो। सामा बोले की मुझे तो ऐसा देव चाहिए जो हमेज़ा प्यार करे और नित्य नया नया मिस्टान खाने को दे। मैं तुमसे किसी प्रकार की इच्छा नहीं रखता और ना मुझे स्वर्कादी ही चाहिए। मेरा तो बिस्वास सदेव तुम्हारे चड़नों में ही जाकरित रहे यही मेरी अविलासा है। तब बाबा बोलेगी हाँ सचमुच मैं इसी लिए यहाँ हूँ मैं सदेव तुम्हारा पालन और उदर पोसन करता आया हूँ इसी लिए मुझे तुमसे अधिक स्ने है। जब बाबा अपनी गादी पर बिराजमान हो गए तभी सामा ने उस इस्तरी को संकेत किया। उसने उपर आकर बाबा को प्रनाम कर उन्हें नारियल और दूबत्ती भेट की। बाबा ने नारियल हिराकर देखा तो वो पानी से पूर्ण था और बज़ता था। सामा ने बाबा से कहा कि यह बाई प्रार्थना करती है कि ठीक इसी प्रकार इनके पेट में भी बच्चा गुड़गुड करे। इसलिए आसिरवाद सहीतिया नारियल इन्हें लोटा दो। तब फिर बाबा बोले कि क्या नारियल से भी संतान क्युत्पत्ती होती है। लोग कैसे मूर्ख हैं जो इस प्रकार की बाते गड़ते हैं। सामा ने कहा कि मैं आपके वच्चनों और आसिस की सक्ती से पूर्ण आउगत हूँ। और आपके एक सब्द मातर से ही इस बाई को बच्चों का ताता लग जाएगा। आप तो टाल रहे हैं और आसिरवाद न आप चलता रहा। बाबा बार बार नारियल फोड़ने को कहते थे परंतु शामा बार बार यही हट पकड़े हुए थे की बाबा इसे इस बाई को दे दू। अंत में बाबा ने कह दिया कि इसको पुत्र की प्राप्ती होगी। तब शामा ने पूछा कि कब तक। तब माने उस बाई से कहा कि प्रिये बहन तुम मेरे वचनों की साक्षी हो यदि बारा मास के भीतर तुमको संतान ना हुई तो मैं इस देव के सिर पर ही नारियल फोड़ कर इसे मस्यद से निकाल दूंगा और यदि मैं इसमें असफल रहा तो मैं अपने को माधव नहीं कहूंगा जो कुछ भी मैं कह रहा हूँ इसकी सर्थक्ता तुम्हें सिग्रे विदित हो जाएगी एक ही वर्ष में उसे पुत्र रत्न की प्राप्ती हुई और जब बालक पांच मास का हुआ उसे लेकर वह अपने पती सहित बाबा के स्रीचर्णों में उपस्तित हुई पती पतनी द स्री सद्गुरु साइना थरपनमस्तो सुभंभवतु